जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 20 अप्रैल और 21 अप्रैल 2021 के तुला राशि फल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति कैसी होगी, किस तरह के योग बनेंगे और उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, जानेंगे आपके जीवन से जुड़े हर क्षेत्र के बारे में। फिर वो आपकी शिक्षा हो, आपका स्वास्थ्य हो, करियर हो, आपका व्यापार हो, आपका पारिवारिक प्रेम जीवन हो। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे बस छोटा सा निवेदन है, चैनल पर अगर आप आज पहली बार आए हैं तो नीचे जो लाल बटन है सब्सक्राइब का, उसको प्रेस कर दें और बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट कर दें ताकि हमारी सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके सबसे पहले। तो इन दो दिनों की तिथि नक्षत्रों की बात करते हैं। 20 अप्रैल का जो दिन है ये मंगलवार का दिन है और अष्टमी तिथि है जिसको दुर्गा अष्टमी कहा जाता है। चैत्र नवरात्र चल रहे हैं और दुर्गा अष्टमी का दिन है, कंजक जमाने का दिन है, कुछ उपाय, कुछ पूजा पाठ, धर्म कर्म में बीतने का ये दिन है। इस दिन पुनर्वसु नक्षत्र रहेगा छः बजकर तिरपन मिनट तक सुबह। उसके बाद पुष्य नक्षत्र शुरू हो जाएगा जो एक बड़ा ही अच्छा नक्षत्र माना जाता है। चंद्रमा इस दिन अपनी राशि में होंगे, कर्क राशि में, सूर्य मेष राशि में अपनी उच्च राशि में बैठे हुए हैं। और इस दिन अभिजीत मुहूर्त है सुबह ग्यारह बजकर चौवन मिनट से बारह बजकर छियालीस मिनट तक। अब 21 अप्रैल तो ये बुधवार का दिन है, शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि है, पुष्य नक्षत्र रहेगा सुबह तक आठ बजे तक। उसके बाद अश्लेषा नक्षत्र शुरू हो जाएगा। चंद्रमा कर्क राशि में, सूर्य मेष राशि में। इस दिन कोई अभिजीत मुहूर्त नहीं है, लेकिन इस दिन रवि योग बना हुआ है जो काफ़ी उत्तम माना जाता है। अब तुला राशि की बात कर रहे हैं, दसवें भाव में यहाँ आपके चंद्रमा हैं और जो तीन ग्रह एक साथ भी बैठे हुए हैं। अष्टमी दिन और रामनवमी का दिन ये है, यानी 20 अप्रैल अष्टमी दुर्गा अष्टमी का दिन है और 21 अप्रैल रामनवमी का दिन है। तो ये दोनों दिन आपके लिए, आपके परिवार के लिए कैसे रहेंगे? सबसे पहले हम 20 अप्रैल की बात करते हैं। तो 20 अप्रैल वाले लोगों के लिए ये समय परिवार और पैसे दोनों के लिए बहुत अच्छा है। आपका ध्यान इस दिन अपने परिवार पर तो होगा ही, पारिवारिक जिम्मेदारियों के ऊपर, लेकिन पैसे को सोचने में आप ज़्यादा समय बिताने वाले हैं पैसे के बारे में। या तो कोई लेन देन आपको करना हो, या फिर आप कुछ निवेश करने का प्लान बना रहे हों, या फिर आप कहीं इन्वेस्टमेंट ऐसा कुछ, यानी पैसे से जुड़ी हुई बातें इस दिन आपके दिमाग में घूमती रहेंगी। और अगर आपको किसी तरह का मौका मिलता है तो उसका फ़ायदा उठाने की कोशिश ज़रूर करें।
ये ऐसा दिन होगा कि आपके सारे काम आसानी से निपट जाएंगे और समय से आप अपने सभी कामों को पूरा कर पाएंगे। आपको अपने ऑफिस में किसी तरह का पुरस्कार प्राप्त हो सकता है, कोई सम्मान की प्राप्ति हो सकती है, कोई प्रशंसा आपको दी जा सकती है जिसे देखकर, जिसे सुनकर आपको काफ़ी प्रसन्नता मिलेगी। अपने कामकाज में आप काफ़ी व्यस्त रहेंगे, व्यस्तता कुछ ज़्यादा हो सकती है, लेकिन चीज़ें धीरे धीरे आपके फेवर में आने लगेंगी। इसके अलावा धन लाभ के योग बन रहे हैं। माता पिता के साथ अच्छा बॉन्डिंग रहेगी, भाई बहन के साथ अच्छे समय रहेगा और इन सभी लोगों का यानी परिवार के जो सदस्य हैं उनका सहयोग आपको प्राप्त होगा अपने कामकाज में भी, आपके दिनचर्या में भी। अब यहाँ आपको बड़ा शुभ समाचार मिलने वाला है। संतान की तरफ से बड़ा शुभ समाचार मिल सकता है। अब ये किसी भी क्षेत्र से जुड़ा हो सकता है, उनके स्वास्थ्य को लेकर, उनके करियर को लेकर, उनकी शिक्षा को लेकर कुछ ना कुछ समाचार ज़रूर मिलेगा। उनकी प्रगति की राह क्लियर होने वाली है, उनको प्रगति की राह पर चलते हुए आप देखेंगे। किसी स्त्री मित्र का सहयोग प्राप्त होगा और आ, किसी जान पहचान के व्यक्ति या कह सकते हैं किसी प्रिय व्यक्ति के साथ मिलना हो सकता है जो काफ़ी सुखद एहसास होगा। कुछ मन में ऐसे विचार आएंगे जो आपको परेशान कर सकते हैं, तो ऐसे विचारों को इग्नोर करने की कोशिश करें, उनसे दूर रहने की कोशिश करें, क्योंकि ऐसे विचार आपको मानसिक स्तर पर गिरा देते हैं, नेगेटिविटी की तरफ ले जाते हैं। सामान्य रूप से आज आप अपने सभी कार्य कर पाएंगे। अगर आप सिंगल हैं तो आपके पार्टनर की खोज अगर चल रही है, तलाश जारी है, तो पार्टनर मिल सकता है, विवाह के प्रस्ताव आ सकते हैं, लेकिन विवाह की बातें फाइनलाइज होने में थोड़ा वक्त ज़रूर लग सकता है। कुल मिलाकर देखा जाए तो ये दिन आपके लिए अच्छा रहेगा, बहुत से शुभ समाचार लेकर आया है। अब 21 अप्रैल की बात करते हैं तो 21 अप्रैल का दिन होगा कि आप अपने जो हालात हैं, जो वक्त है, उसको बदलने की कोशिश कर सकते हैं। यानी कई बार होता है कि आप आ, किसी न किसी बात से इतना डिप्रेस हो चुके होते हैं या आपका काम नहीं बन पा रहा है तो उससे परेशान हो चुके होते हैं, तो इस अपने हालात से बाहर निकलने की कोशिश आप करेंगे। आपकी हिम्मत होगी, दिमाग आप लगाएंगे और बहुत हद तक अपनी स्थितियों को संभालने में कामयाब भी हो जाएंगे। आपका व्यवहार बेहद अच्छा होगा और ये आपके अच्छे व्यवहार का ही नतीजा होगा कि लोग आपसे जुड़ेंगे, लोग आपकी मदद करते हुए दिखाई देंगे। रुके हुए काम पूरे होने की संभावना है। जो काम आपके नहीं हो पा रहे थे या कुछ दिनों से काफ़ी पेंडिंग चल रहे थे तो उनके भी पूरे होने की संभावना है। कुछ खास काम निपटाने में आप सफल हो सकते हैं। कामकाज में आपका मन भी लगेगा। आपको बस थोड़ा संयम में रहना है। तुला राशि के वो जातक जो प्रेम संबंध में है उनके लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा। प्रेम परवान चढ़ेगा। प्रेमी के साथ काफ़ी वक्त बिताने वाले हैं, चाहे वो सोशल मीडिया के थ्रू हो, चाहे वो साक्षात हो, यानी कि आमने सामने हो, लेकिन वक्त काफ़ी बिताने वाले हैं। और दूसरी तरफ जो इस राशि के लोग शादीशुदा हैं वो अपने जीवन साथी के साथ अच्छा समय बिताएंगे और उनको उनके साथ समय बिताकर काफ़ी अच्छा भी लगने वाला है।
विद्यार्थियों के लिए ये दिन ठीक ठाक रहेगा, ऐसी कोई बड़ी परेशानी वाली बात नहीं दिख रही है, तो उनके लिए जो समय है वो काफ़ी अनुकूल रहने वाला है। अब ये जो दिन है, देखिए आठवां नवरात्र है, दुर्गा अष्टमी के नाम से जाना जाता है इसको, और इस दिन कंजकें बिठाई जाती हैं, नौ कन्याएं और एक जो लड़का जिसको लांगुरिया बोलते हैं, उनको घर पर बुलाएं और उनके पैरों को सबसे पहले आप गंगा जल से स्वच्छ करें, आसन पर बिठाएं। उसके बाद जो भोग आपने माता के लिए बनाया है वो भोग उनको परोसें प्रसाद के रूप में, और उनको कुछ उपहार स्वरूप कुछ दे सकते हैं, जो आपकी सामर्थ्य के अनुसार, जो भी आपकी सामर्थ्य है उसके अनुसार आप उनको वो उपहार दे सकते हैं। कुछ लोग अष्टमी के दिन कंजकों को बुलाते हैं, कुछ लोग नवमी के दिन बुलाते हैं, तो जो भी आपकी परंपरा है उस हिसाब से आप कंजकों को बुलाएं। रोली का टीका ज़रूर लगाएं उनको, और रोली और अक्षत दोनों का। और जब उनको विदा करें तो पैर छूकर आशीर्वाद प्राप्त करें, क्योंकि ये जो नौ कन्याएं होती हैं ये नव दुर्गा के स्वरूप मानी जाती हैं। यानी मन में ये मानकर चलें कि आप नव दुर्गा को खाना खिला रहे हैं, प्रसाद ग्रहण करा रहे हैं और उसके बाद खुद भी ग्रहण कर रहे हैं, नवदुर्गा का आशीर्वाद प्राप्त कर रहे हैं। कहते हैं जाके मन जैसी भावना वाको ऐसा होए, यानी कि जैसी मन में आपकी भावना होगी और जिस भावना को लेकर आप उनके पैर छुएंगे उसी तरह के रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। रामनवमी के दिन भी आपको कुछ उपाय ज़रूर करने चाहिए, क्योंकि ये राम नवमी का दिन भगवान राम का जन्म इस दिन हुआ था और इसके ऊपर हमने एक वीडियो बनाई है। तो उस दिन अपने आप उपाय ज़रूर करें, बहुत हितकर वो साबित होंगे। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।